भाइयों, एक जानकारी और मिली अभी। आज जो है हमारे योगी जी ने, माननीय मुख्यमंत्री जी ने, बीस रुपये बढ़ाए। किसानों की उम्मीद बहुत थी कि पच्चीस रुपये बढ़ेंगे, तीस बढ़ेंगे, चार सौ रुपये कुंटल भी हो सका उत्तर प्रदेश में। लेकिन जो मैंने आपको मॉडल दिखाया, अब किसानों की बहुत बड़ी मजबूरी होगी कि उन्हें सह फ़सल में गन्ने के साथ खेती करनी पड़ेगी, क्योंकि कुछ बचत नहीं हो रही जी।
बहुत ज़रूरी है। कुछ नहीं बचना।
अच्छा बीस रुपये बढ़े जी, देख लो इनसे।
केवल बीस रुपये बढ़े हैं जी, मैंने अभी पढ़ा।
उसमें भी इतना इंतज़ार करवा दिया, है?
हाँ जी हाँ जी।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो भाई
बीस रुपये कोई खास नहीं बढ़ा, कुछ नहीं बढ़ा।
हाँ बिल्कुल, जितनी उम्मीद थी मज़ा नहीं आया बात में।
है ना जी? ना ना ना। नहीं जी, गन्ने की खेती बहुत कॉस्टली हो गई।
बिल्कुल बिल्कुल।
या तो सहफसली करी जाए या फिर किसान दूसरा रास्ता कोई ना कोई ढूंढेंगे जी।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। साथियों, नमस्कार। स्वागत है सभी का आपके अपने YouTube channel Rahul Siwach Facebook page पे। तो भाइयों, आज मैं नंगोड़ी गांव में पहुंचा हूं चौधरी सतीश जी के यहाँ पे। तो भाइयों, आपने काफ़ी सारी वीडियो हम ज़्यादातर अपनी गन्ने की खेती पे बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं, जो हमारे किसान भाई है, ट्रेंच विधि द्वारा गन्ने की खेती तो एक नंबर की करी रही, लेकिन आज की वीडियो बहुत जानकारी भरी अपने किसानों के लिए होने जा रही। उसके साथ में भाइयों, ये फूलों की खेती कर रहे और उससे पहले इन्होंने मूली की खेती भी करी, मतलब गन्ने के साथ में सह फसल में कुछ ना कुछ नई खेती करते हैं। तो आज की वीडियो स्पेशल इसलिए है कि फूलों की खेती जो ये कर रहे हैं, नए तरह का फूल आपको दिख रहा है, इसके बारे में तो जानकारी लेंगे ही। बाकी के हमारे चौधरी साहब को इस खेती के बारे में बहुत ज़्यादा नॉलेज भी है, काफ़ी समय पहले भी इन्होंने ये करी। और दोबारा से गन्ने की वैरायटी जो लग रही है पंद्रह जीरो तेईस, और इसके साथ में भाइयों ये खेती जो कर रहे हैं, तो इसके बारे में संपूर्ण जानकारी लेंगे, तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए। सबसे पहले मैं चौधरी साहब का परिचय करा दूं एक बार। हाँ जी, नमस्कार जी।
नमस्कार मेरे किसान सभी भाइयों को नमस्कार।
जी जी चौधरी साहब, थोड़ा सा तो एक बार आप अपना परिचय करा दो जी।
मेरा नाम सतीश कुमार, गांव नंगोड़ी, ये घटैन के पास पड़ता है।
जी। अच्छा अच्छा।
हाँ जी।
तो एक बात तो बताओ जी, यो गन्ने की खेती मैं पिछली वीडियो आपकी बनाई थी, चौदह दो सौ एक हो चाहे तेरह दो सौ पैंतीस हो चाहे पंद्रह जीरो तेईस हो, गन्ना तो शानदार आपने कर ही रखा।
हाँ जी। हाँ जी। बहुत अच्छा।
ट्रेंच विधि से आप गन्ने की खेती पर आ गए।
हाँ जी।
ये जो सामने मैं फूल देख रहा हूँ, ये कौन सी किस्म है फूल की? नया फूल लग रहा है।
ये ग्लेडियोलस की खेती है फूलों की।
अच्छा अच्छा।
ये मैं नाइनटीन नाइन्टी एट से अट्ठानवे से करता आ रहा हूँ।
अच्छा अच्छा, अट्ठानवे से।
हाँ।
अच्छा, सबसे शुरू में कहाँ देखा था जी ये, मतलब कैसे कर?
ये पास में गांव है गंगधाड़ी, वहाँ वहाँ फूलों की खेती थी।
अच्छा, गंगधाड़ी से देखा था जी।
वहाँ मेरे एक दोस्त दोस्त थे मेरे एक, उन्होंने मुझे शुरू कराई थी ये।
अच्छा, वहाँ पे बहुत करा है जी किसान। हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा। जी जी जी।
हाँ, चौधरी सतपाल सिंह, उन्होंने शुरू कराई थी।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
हाँ।
तो अगर इसकी बात करें खेती की, जैसे आपने गन्ने के साथ में लगाई जी, तो इसकी सबसे पहले ये बताओ जी, आप इसकी कलम लगाए या मतलब किस तरीके से?
इसका बल्ब आता है, छोटा बल्ब आता है प्याज की तरह का।
अच्छा, बल्ब का। अच्छा, प्याज की तरह का।
हाँ जी, वो लगेगा बल्ब।
ठीक है जी, वो लगा जी। तो कॉस्टली होता होगा तो काफ़ी।
और ये लगभग डेढ़ रुपया, एक साठ, एक सत्तर ऐसा कॉस्ट और करीब पंद्रह से बीस हज़ार बल्ब एक बीघे में लगते हैं।
अच्छा, इस तरीके का हुआ जी। अच्छा, पंद्रह से बीस हज़ार एक बीघे में लगा जी।
हाँ, तीस से पैंतीस हज़ार का बीज लगता है एक बीघे में।
अच्छा अच्छा, बात करें इस फसल की, कितने समय की फसल है?
ये करीब डेढ़ महीने बाद हमारा फूल फूल आ जाए।
आना शुरू हो जा।
हाँ जी,
महीना कौन सा हो जी इसका बुआई का सही?
बस इसका तो फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, ये चार महीने छोड़ दो, बाकी लगती रहे।
अच्छा अच्छा फिर किसी में बोलो।
हाँ लगती रहती है।
अच्छा बाकी लगती रहे जी। तो डेढ़ महीने बाद में फूल इस पर आना शुरू हो जाए जी।
हाँ लगभग एक महीने तक फूल देता है और फूल ख़त्म होने के एक महीने बाद तक हम इसको बीज को ज़मीन में ही छोड़ते हैं।
अच्छा अच्छा।
इसके नीचे नया बल्ब तैयार हो गया।
अच्छा अच्छा। जी।
हाँ जिसको हम बाद में वो मैच्योर हो जाएगा एक महीने बाद उसको निकाल लेंगे और कोल्ड स्टोर रख देंगे।
अच्छा अच्छा उसमें दिखा सको आप किस तरीके से?
हाँ बिल्कुल दिखा दूँगा, आ जाओ।
हाँ जी, एक बार दिखाओ जी। मतलब अगली बार लगाने के लिए नीचे तैयार हो जाए आपका।
हाँ हाँ
वो एक बार लेके आपको दोबारा लेना नहीं पड़ने का।
बिल्कुल नहीं लेना पड़ेगा।
अच्छा अच्छा।
जैसा ये इस पर से डंडी कट गई फूलों की और ये नीचे ये पुराना बल्ब था और ये नया बल्ब ऊपर तैयार हो गया।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी। ओहो।
इसके साथ में ये और कॉर्नलेट तैयार होगी, जिस इनसे भी नया बीज आप बना सकते हो।
अच्छा अच्छा इनसे बन जाएगा जी छोटे छोटे।
इनसे भी नया ये तो नया बीज बन ही गया पूरा, ये तो पड़े इसके साथ ये बच्चे हो गए, ये यहाँ से टूट जाएगा।
हाँ ये तो पूरा बन ही गया, ठीक है जी। ये ये फिर कहाँ से कट के लगेगा जी? अच्छा अच्छा यहाँ से टूट जाएगा और इसे फिर आप ज़मीन में लगा दो खुरपे से।
हाँ ये ज़मीन में लग जाएगा। पहले कोल्ड स्टोर रखा जाएगा करीब साठ दिन तक।
अच्छा अच्छा। अच्छा साठ दिन तक कोल्ड स्टोर रखा जाएगा। ठीक ठीक।
हाँ उसके बाद इस बल्ब को लगा।
और ये छोटे भी तैयार होंगे जी सारे?
ये छोटे भी तैयार हो जाते हैं, छोटे पौधे बनाते हैं,
अच्छा कितना बड़ा लगा जी जैसे आपने नीचे घेर दी, ये जम जाएँगे ये भी?
ये जम जाएंगे।
अच्छा अच्छा।
हाँ लेकिन ये एक साल में नहीं बना पाएंगे, दो साल का टाइम लेता है बीज बनाने में। ये एक साल में तैयार कर देगा ये कॉर्नलेट।
अच्छा ये वाला साइज़।
ये अब ये हमारा जो है,
ठीक ठीक ठीक। तो आप अपना भी तैयार करते होंगे बस सब तो? या आपको लेना पड़ा जी?
हाँ ये बीज ही तैयार हो रहा है अपना, ये बीज ही तैयार हो रहा है, ये बीज ही तैयार हो रहा है और जो फूल आया ये इसकी एक्स्ट्रा इनकम है, बस ये समझ लो आप।
अच्छा अच्छा अब इसमें बीज ही तैयार कर रहे जी। जी जी। अच्छा अच्छा इसमें आप बीज ही बना रहे जी।
बीज ही बना रहे हैं और जो फूल आया है ना, ये मेरी लेबर और मेरी कॉस्टिंग निकाल देगा खेत का।
अच्छा अच्छा ये तो फूल तो एक्स्ट्रा का है। हाँ जी।
हाँ जी,
अच्छा अच्छा ठीक ठीक ठीक। अच्छा ये जो आपने सबसे पहले जो मॉडल तैयार करा था जी तो इसमें गन्ना लगाया था या ये लगाया था जी पहले?
हाँ जी। पहले गन्ना लगाया, चार दिन बाद बीच में अपना ये कॉमलेट रख के उस पर मिट्टी लगवाई।
हाँ जी। अच्छा अच्छा ये लगाया आपने पंद्रह ज़ीरो तेईस।
पंद्रह जीरो तेईस मैंने
पंद्रह ज़ीरो तेईस ये किस तरीके से लगाया था जी?
ये मैंने सितंबर के फर्स्ट वीक में लगाया और ये डबल लाइन में है ट्रेंच गन्ना, डबल लाइन ट्रेंच, और दो आँख का मैंने इसमें गन्ना लगाया।
हाँ जी, सिंगल बड़। अच्छा डबल लाइन ट्रेंच मेथड के द्वारा जी। जी जी। अच्छा दो आँख का लगाया जी।
इसमें भी टिल्लिंग देखो काफ़ी होगी, आपको दिखाई दे रही होगी।
हाँ पंद्रह ज़ीरो तेईस में बढ़िया चल रही है चलिए।
ये टिल्लिंग देखो कितनी होगी।
हाँ जी हाँ जी, ज़बरदस्त चल रही है। अच्छा तो आपने जैसे बताया कि ये बल्ब मतलब जो इसका है वो तैयार कर रहे हैं आप इसमें।
हाँ जी, हाँ जी।
अगर इसकी बात करें, जैसा आप बता रहे हैं कि फूल इसका मतलब कहाँ पर जावा जाए?
ये दिल्ली जाता है जी, गाजीपुर मंडी में
दिल्ली जावा जी। अच्छा जाने की क्या व्यवस्था जी मार्केटिंग की आपकी?
गाड़ी ले जाती है यहीं से।
यहीं से आती है जी।
हाँ जी, हाँ जी, अपनी गाड़ी ले जाती है।
जी जी। तो ये तो मुझे लगा है जो गुलदस्तों वगैरह में लगा रहा है ऑफिसों में, वही वाला है जी वो?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये वही है, शादियों में भी ये काम आता है।
शादियों में भी काम है। तो इसकी बारह महीने डिमांड है जी या फिर सीज़न पे शादी वादी के?
हाँ, इसके बारह महीने डिमांड होती, ज़्यादा हो जाती है।
शादी के टाइम पे कुछ ज़्यादा हो जाता होगा? अच्छा अच्छा। तो आपके यहाँ से ही जा रहा जी ये।
बिल्कुल।
अगर इसकी बात करें, जैसे आपने एक बीघे में बताई, अगर किसान लगाना चाहे कोई जी तो कितने रुपए का बीज उसे प्राप्त होगा ये बल्ब जो आप बता रहे जी?
हाँ जी। ये एक बीघे में लगभग बल्ब का खर्च आता है तीस हज़ार से पैंतीस हज़ार के बीच का। ये लेकिन ये एक ही बार की आपकी कॉस्टिंग है, हर बार आपका बीज तैयार मिल जाएगा आपको। ये एक बार आपको लगाना पड़ेगा, इन्वेस्ट इन्वेस्ट करना।
उसके लिए तो नॉलेज लेनी पड़ेगी जो तैयार कैसे करेंगे मतलब है ना?
ये ऐसे ही हो गया तैयार।
अच्छा अच्छा ऐसे ही हो गया तैयार ये निश्चय से।
बिल्कुल, ये एक बार आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा, फिर आपका बीज आपको मिलता रहेगा, इसी में मिलता रहेगा।
अच्छा अच्छा। फिर इसी में मिलता रहेगा बीज। अच्छा जैसा आप ये ले रहे ये ये इस तरीके का आता है जी वो।
बिल्कुल, ये तैयार बल्ब है।
तो ये आप खुरपे से लगा दो इसमें। कितना गैप रखो जी इसमें?
हाँ ये ये पहले लाइन पर रस्सी पर रख देंगे, उसके बाद मिट्टी आ जाएगी इस पर, फावड़ों से मिट्टी रख देते हैं, वैसे रख के चले जाएँगे।
हाँ जी। अच्छा अच्छा। फावड़ों से मिट्टी रख देंगे पहले एक सीधी इसमें अच्छा अच्छा। तो कितना गैप दो जी इसमें?
ये लगभग चार छः एंगल का, ये भी डबल लाइन में लगा रखा है मैंने, आप देखो गौर से देखो, दो लाइन लग रही है इसकी, एक लाइन ये है, एक लाइन ये।
चार छः एंगल का। हाँ डबल लाइन में लग रहा है जी हाँ जी डबल लाइन है जी। जी जी। अच्छा अगर इसकी बात करें खेती की जैसे आपने गन्ना लगा रखा है इसके साथ में जी और ये मैंने देख रहा मैं कुछ आलू भी लग रहा है इसके साइड में।
बिल्कुल। ये आलू लगा लिया था थोड़ा खाने के लिए।
देख अच्छा खाने के लिए लगा लेता। तो इसमें कुछ दवाई वाई की ज़्यादा ज़रूरत पड़े जी?
स्प्रे होता है, फंजीसाइड, फंगस ही आती है आजकल, कोहरा वोहरा जैसा चल रहा है तो उसको गन्ने को भी जा रहा है वो हमारा स्प्रे, डबल फायदा।
फंगस की ज़्यादा आती है इसमें अच्छा। अच्छा वो गन्ने को भी जा रहा जी।
हाँ
जैसे बात करा इसके साथ में सह फ़सल आपने गन्ने के लिए और भी कोई खेती किसान कर सके इसके साथ में?
बिल्कुल। बस मुझे तो गन्ने की दिखाई दी है अभी।
अच्छा गन्ने की गन्ने के साथ में मतलब कुल मिला के ठीक है जी।
हाँ जी ठीक है।
अच्छा अब इसमें आप ये बीज तैयार करके इसे फिर
पहली बार हम गन्ना नेड़ी खूड़ में बोते थे अट्ठाईस इंच पे, तो तब क्या करते थे, जैसे फरवरी में हमने बीज लगाया और फिर मार्च अप्रैल में हम उसमें गन्ना डाल देते थे बीज के खूड़ में।
हाँ जी हाँ जी। हम्म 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 जी जी जी।
अब यो अब जब से ट्रेंच चल पड़ा, अब तो बहुत ही अच्छा हो गया इसके लिए, अब तो मुझे बहुत ही अच्छा।
हाँ जी हाँ जी। जी जी। अच्छा जो इसकी बात करें जी आपने इसमें नड़ाई वगैरह करवाई होगी लगाने से बाद में जैसा तैयार हुआ तो गन्ने की भी उसके साथ में हुई।
हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल हो गई।
अब जो बात करें जैसे आपका ये फूल है ये तैयार है जी या फिर और अच्छा ये कल कट जाएगा।
हाँ ये तैयार है, ये कल कट जाएगा।
कहाँ?
ये सब पूरा प्लाट जो है तैयार है, ये कल कटिंग होगा इसका।
अच्छा कहाँ से होगा जी इसमें कटिंग थोड़ा सा बता।
ये नीचे से होगा, यहाँ से यहाँ से कट जाएगा और ये
ये यहाँ से कटेगा। अच्छा अच्छा। फिर इसका पैकिंग कहाँ में होगा जी फिर?
रस्सी से बाँध देंगे, बंडल बन जाते हैं दर्जन से।
अच्छा रस। अच्छा अच्छा।
हाँ जी, दो दर्जन का बंडल बनाते हैं।
दर्जन के हिसाब से जी। जी जी। अगर चौधरी साहब बात करें इसमें एक बीघा किसान ने पैंतीस हज़ार रुपये लगा के लगा लिया।
हाँ जी
आपने बताई कि एक महीने बाद में डेढ़ महीने बाद फूल शुरू हो गया।
बिल्कुल।
तो कितने समय तक ये फूल देता रहेगा जी?
ये डेढ़ महीने बाद शुरू होगा और करीब एक महीने तक फूल चलता है।
एक महीने तक जी।
हाँ, और जो आपकी कॉस्टिंग है ना, मुझे उम्मीद है पहले साल वो निकाल देगी और आपका बीज जो बचेगा वो आपकी इनकम है।
फिर उसके बाद जी? हाँ जी हाँ जी। अच्छा अच्छा।
बिल्कुल।
नहीं एक चीज़ बताओ जी मेरी समझ में नहीं आई बात। आपने बताई एक महीने बाद तो फूल दे देगा।
हाँ, एक महीने तक फूल चलेगा।
एक महीने तक ही वो चलेगा।
जो बड़ा पौधा है वो पहले दे देगा, जो थोड़ा छोटा पौधा है, जैसे बात छोटा कमजोर है, ये लास्ट में फूल दे रहा है।
हाँ जी। हाँ जी। तो फिर इसका दोबारा नहीं आने का कि जी कुछ भी?
नहीं, इसमें दोबारा नहीं आएगा। एक एक बल्ब में एक स्टिक आएगी।
अच्छा। एक ही स्टिक आएगी बस फिर वो खत्म है जी।
हाँ, अगर आपने सत्रह हजार बल्ब लगाए तो सत्रह ही हजार स्टिक आएँगे आप। सत्रह तो नहीं आएगी, लगभग पंद्रह हजार स्टिक आती है।
अच्छा अच्छा। पंद्रह हज़ार स्टिक आ जाएगी।
जो ज़्यादा कमजोर पौधा होगा, जैसे ये है, नहीं दे पा रहा स्टिक, नहीं दे पा रहा ये।
हाँ जी हाँ जी। अच्छा ये नहीं दे रहा।
हाँ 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 हाँ, जो नहीं दे पाते
ऐसे भी आते हैं इसमें कुछ पौधे हैं ना जो नहीं दे पाते। तो फिर उसके बाद में हम नीचे से इसका बीज ले सके बस।
बीज ले सके हैं।
फिर दोबारा फूल नहीं आने का।
और ये नहीं नहीं नहीं, दोबारा फूल नहीं आएगा। ये बीज निकलवा लेंगे लेबर से और सफाई करा के इसे कोल्ड स्टोर कर देंगे घर पर सुखा के एक महीने।
अच्छा अच्छा। हाँ बीज निकलवा लोगे। जी जी जी।
तो फिर इसे अगली बार के लिए या तो दूसरा किसान लगाना चाहता है उसे दे दो या फिर अपना बढ़ा लो।
वो लगा लो या अपना लगा लेते हैं।
जी जी। अगर इसमें बात करें जी बचत की, एक बीघा आपने लगा लिया तो क्या कुछ इसमें फूल से कमाई हो सके, क्या कुछ बीज से हो सके?
एवरेज तो जो है ना, मैं एक एवरेज रेट बता रहा हूँ कि दस से बीस हज़ार के बीच में आपका एवरेज इनकम हो जाती है इससे, दस हज़ार से पंद्रह हज़ार से, वो सब निकाल के दस हज़ार से पंद्रह हज़ार के बीच आपको इनकम हो जाएगी।
हम्म। उसमें लागत भी है किसान की मतलब पूरी। अच्छा वो सब निकाल के दस इसमें समय भी मात्र आपका लग रहा दो से ढाई महीने।
ढाई महीने में तो रिटर्न हो गया, लेकिन खेत में बीज एक महीना और छोड़ना पड़ेगा आपको तो ये लगभग पाँच महीने की फ़सल मान के चलो आप।
हाँ जी। हाँ तीन महीने मान लो। पाँच महीने में आपको दस से बीस हज़ार वो किसान के जागरूक एवरेज माना गया जी।
ये एक एवरेज मैंने बताया, कई बार ऐसा दस हज़ार से तो नीचे जाता ही नहीं है।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
कई बार ऐसा भी होता है लोगों ने पचास पचास हज़ार का एक एक लाख रुपए का भी फूल बेचा है, जब बहुत डिमांड बढ़ जाती है इसकी।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। डिमांड बढ़ जाओ तो इसकी एक अच्छी खेती है, डिमांड के ऊपर भी बात हो, सब्ज़ी की होगी या ये होगी।
हाँ हाँ लेकिन दस हज़ार से नीचे कभी नहीं मरता है।
दस हज़ार से नीचे कभी नहीं।
बिल्कुल।
अच्छा गन्ने पे कोई फ़र्क नहीं पड़ना जी।
गन्ना तो और अच्छा हो रहा है, इस पे स्प्रे इस पे भी जा रहा है, निराई गुड़ाई इसकी भी हो रही है, और साथ में जो है ना, जो हमने इसमें खाद डाला, अब जुताई के बाद वो सब गन्ने गन्ने के कोई लगेगा, जो डीएपी वगैरह हमने लगाया इसको,
हाँ गन्ना और अच्छा हो रहा क्योंकि फंगिसाइड का स्प्रे इस पर करना पड़ रहा। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी हाँ जी। जी जी। हाँ जी हाँ जी। बिल्कुल बिल्कुल। तो मार्केट की व्यवस्था भी अच्छी है, यहीं से खेत से जा रहा है, लगाने में कोई समस्या नहीं है, ज़्यादा स्प्रे की भी ज़रूरत नहीं है।
यहीं से चला जाए, कोई समस्या नहीं, सबसे इजी है, मुझे गन्ने से भी इजी खेती लगती है।
हाँ जी। जी जी। तो चौधरी साहब, इसमें अगर कोई किसान यहाँ लगाना चाहे आपके आसपास का तो जी जी जी।
हाँ जी बिल्कुल, मैं तो चाहता हूँ एक दो किसान और लगाए।
तो इसमें एक तो आप अपना नंबर उपलब्ध करा दो, ताकि किसान आपसे एक तो मशवरा भी ले ले, और दूसरा आप तो ये उपलब्ध करा दोगे, आपने तो तैयार कर लिया खूब।
अच्छा जी, हाँ जी। <laughs> हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल। तो जी
Double nine double one three five eight triple zero.
जी, Triple zero जी।
जी।
तो भाइयों, चौधरी साहब ने नंबर दे दिया और पंद्रह ज़ीरो तेईस के साथ में सह फ़सल में बहुत अच्छा मॉडल इन्होंने यहाँ पे तैयार कर रखा। कंप्लीट जानकारी इसमें वीडियो में हमने ले ली।
ये लास्ट ईयर तो लगभग कोरोना से पहले मैं बीस पच्चीस बीघे लगाता था ये,
अच्छा अच्छा फिर कम कैसे कर दिया जी?
वह कोरोना टाइम में डिमांड ख़त्म हो गई इसकी, आज बहुत नुकसान भी हुआ उस टाइम, काफ़ी नुकसान हुआ।
अच्छा अच्छा। हाँ नुकसान भी हुआ उस टाइम पे। तो फिर शुरू कर दिया जी दोबारा।
हाँ जी, मेरी
तो गन्ने वाले किसान खास तौर पे इसे लगा सके, बहुत बढ़िया खेती।
लगा सकते हैं जी, जो असोज में गन्ना लगाते हो या फरवरी तक गन्ना लगाते हो इसको लगा सकते
हाँ जी हाँ जी, बिल्कुल। उसे लगा सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल। तो भाइयों, बाकी की जानकारी जो कुछ रह गई हो तो चौधरी साहब दे देंगे, नंबर मैंने दे ही दिया।
हैं। और राहुल जी एक ख़ास बात और बताऊं, पीछे पशु आए, मेरा गन्ना सारा खा गए।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी। अच्छा गन्ना सार खा गए, ठीक है जी।
हाँ, और फूलों को मुंह नहीं लगाया, फूल नहीं खाते हुए।
अच्छा फूल नहीं खाते।
नहीं, डंडी तो खा सकते हैं, लेकिन जैसे तैयार हो रही थी पौध, पत्तियां नहीं खाई उन्होंने।
हाँ हाँ पत्ते नहीं खाई जी। हाँ ये भी ठीक है जी फिर तो।
हाँ, ये खास बात।
हाँ जी। तो भाइयों, देखो कितनी अच्छी जानकारी नई खेती के बारे में फूलों की मैंने दे दी आपको। पंद्रह ज़ीरो तेईस भी लग रहा, गन्ने के साथ में कर सकते हो। नंबर चौधरी साहब का उपलब्ध करा दिया। बाकी की कोई जानकारी रह गई हो मुझे कमेंट करियो, मैं जवाब दूंगा, नहीं तो चौधरी साहब का नंबर है आपके पास में। वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी, कमेंट करके बताना। मॉडल बहुत शानदार लग रहा है, मैं दिखा दूँ थोड़ा सा आपको। देखो कितना सुंदर लग रहा है जी, ये देख लो जी नज़ारा, गजब का आ रहा जी। कौन सा बताया जी फूल ये?
ये ग्लेडियोलस, ग्लेडियोलस हाँ जी,
ग्लेडिलस। अच्छा ग्लेडिलस, ठीक है जी। ये देख लो भाइयों, खूब भारी डिमांड है और दस हज़ार रुपये आपको तीन से चार महीने में, पाँच महीने में रिटर्न हो रहे हैं, तो बहुत बड़ी बात है जी।
कम से कम।
ये देख लो जी।